अब आइए हम बात करते हैं बारह राशियों के बारे में कि आज की बारह राशियां क्या कहती हैं। कौन पुलिस सेवा में जाएगा, कौन सेना में जाएगा, कौन फिल्म बनाएगा, कौन कहानी लिखेगा, किसकी राजनीतिक स्थिति अच्छी होगी, किसके घर में किलकारी गूंजेगी, किसके घर में सहनाई बजेगी, अपने माता पिता से कैसे रिश्ते होंगे, दाम्पत्य जीवन कैसा रहेगा, ये सारी बात हम आपको बताएंगे। किस अंक के प्रयोग करने से आपको अपार सफलता मिलेगी, किस रंग के प्रयोग करने से आपका भाग्योदय होगा, सावधानी क्या बरतनी है, उपाय क्या करना है। आइए शुरुआत करते हैं मेष राशि से। जो मेष राशि के जातक हैं, आज का दिन उनके लिए जो समय चल रहा है अति उत्तम चल रहा है। समय उनका अनुकूलता लिए हुए है। अपने समय का जितना सदुपयोग करेंगे उतना ही आपके लिए श्रेयस्कर रहेगा। आज आप कोई भी नया कार्य करते हैं तो लाभप्रद स्थिति रहेगी, लाभ आपको प्राप्त होगा। अगर कोई ऋण वगैरह लेना चाहते हैं तो उसमें आपको इच्छित ऋण भी मिलेगा और जो पुराना ऋण है उससे आपको मुक्ति भी मिलेगी। आपकी योजनाएं लाभप्रद होंगी। रोग, शत्रु और जो आपके विरोधी हैं सब परास्त होंगे। अगर आप कहीं पूंजी निवेश करते हैं व्यापार में तो आपके लिए फायदेमंद होगा। नौकरी इत्यादि के लिए समय लाभकारी चल रहा है। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, माता पिता का सुख मिलेगा। प्रॉपर्टी को लेकर के मन थोड़ा व्यथित रहेगा। छोटी छोटी बात को लेकर आपका मन उद्विग्न हो जाता है, तो अपने इस नेचर को चेंज करने की जरूरत है। सावधानी क्या बरतनी है? अज्ञात व्यक्ति से, स्ट्रेंजर से कोई भी लेन देन न करें। उपाय क्या करना है? लाल चंदन भगवान सूर्यदेव को अर्पित करें। शुभ अंक है तीन, शुभ रंग है पिंक, लक मीटर है सात। हरे कृष्ण। अब आइए हम बात करते हैं वृष राशि की। जो वृष राशि के जातक हैं, आज आपकी सभी प्रकार की समस्याओं का समूल समाधान होने का प्रबल योग बन रहा है। अगर आज आप कोई नया व्यापार करना चाहते हैं तो लाभ का अवसर प्राप्त होगा, लाभ का योग बन रहा है। संतान सुख प्राप्त होगा, संततियां बहुत अच्छा करेंगी, उनके अच्छे कार्य करने से आपका मन खुश रहेगा। संतान की चिंता समाप्त होगी, संतान की हेल्थ वेल्थ सब उत्तम होगा। धर्मार्थ कार्यों में आपकी रुचि बढ़ेगी और अगर कोई पूंजी निवेश करते हैं व्यापार में तो आपके लिए अच्छा रहेगा। नौकरी आपके लिए लाभप्रद होगी, यात्रा मंगलमय होगा। आपके रोग और शत्रु परास्त होंगे, दूर देश की यात्रा हो सकती है, विदेश से धन लाभ मिलने की संभावना बन रही। राजनीतिक स्थिति आपकी बहुत अच्छी रहेगी। सावधानी क्या बरतनी है? गुस्सा नहीं करना है, गुस्से पर नियंत्रण रखना है। उपाय क्या करना है करना है आज आपको उपाय क्या करें कि सफ़ेद वस्त्र या सफ़ेद वस्तु दान करें। पानी में आप क्या करें, कि दूध या दही को लेकर के थोड़ा सा उसमें गंगा जल मिला दें और पानी ले लें और लेकर के क्या करें कि शाम को चंद्रदेव को आप अर्घ दीजिए ओम सोम सोमाय नमः इस मंत्र से, या नदी में छोटे छोटे चांदी का बना लीजिए चंद्रमा और वो प्रवाहित कर दीजिए, तो आप देखेंगे कि आपके लिए समय और अच्छा हो जाएगा। शुभ अंक के साथ शुभ रंग है आसमानी, लक मीटर है सात। हरे कृष्ण। बात करते हैं मिथुन राशि की। जो मिथुन राशि के जातक हैं, आज आपको बेवजह वाद विवाद करने की जरूरत पड़ सकती है, लेकिन वाद विवाद से बचें, मध्यम मार्ग अपनावें। नए प्रकार के रोजगार से आय का संसाधन प्राप्त होगा, धन की स्थिति अच्छी होगी और यात्रा हो सकती है मित्रों के साथ और मित्रों के मिलने से मन प्रसन्न होगा। राजनीतिज्ञों के लिए समय काफ़ी अच्छा चल रहा है और आज आपकी पदोन्नति हो सकती है, नए प्रकार के व्यापार कर सकते हैं, आयात निर्यात से धन मिलने की संभावना बन रही है। आर्थिक निवेश सोच समझ करके करें, कहीं भी पैसा पूंजी लगा देते हैं वो आपके लिए नुकसानदेह सिद्ध हो सकता है, जिससे आपको बचना है। सावधानी क्या बरतनी है? सावधानी बरतनी, खान पान पर नियंत्रण रखना है। उपाय क्या करना है? हरा वस्त्र दान करें, आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक है छः, शुभ रंग है वेजिटेबल कलर और लक मीटर है सात। हरे कृष्ण। बात करते हैं कर्क राशि की। जो कर्क राशि की जातक हैं, आज का दिन आपके लिए काफी अच्छा है। समाज सेवा में बढ़ चढ़ करके हिस्सा लेंगे और अध्ययन अध्यापन में रुचि बढ़ेगी। राजनीतिक स्थिति शानदार होगी। रोग और व्याधि और शत्रु सब परास्त होंगे, समाप्त होगा और यात्रा से धन लाभ होगा। आपके कर्म क्षेत्र में विस्तार होगा। योजनाबद्ध तरीके से अगर कोई भी कार्य करते हैं तो आप महान उन्नत कर सकते हैं। रोग और शत्रु आज चिंतित हो सकते हैं। संपत्ति के मामलों में लाभ होगा। निवेश करते हैं या नौकरी के लिए ट्राई करते हैं तो दोनों में परिणाम आपके अनुकूल आएगा। आज आपके थोड़ा खर्चे बढ़ सकते हैं, यात्रा भी हो सकती है, मन अचानक उद्विग्न भी हो सकता है, तो अपने को थोड़ा सा केयरफुल रखने की जरूरत है। सावधानी क्या बरतनी है? दिल के बजाय दिमाग की बात सुने, आपके लिए अच्छा रहेगा। उपाय क्या क्या करना है? चांदी का चंद्रमा मंदिर में दान करें। शुभ अंक है आठ, शुभ रंग है नीला, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं सिंह राशि की। जो सिंह राशि के जातक हैं, आज आपको ध्यान रखना है कि आपकी जो भी महत्वाकांक्षाएं पूर्ण होगी, देश विदेश की यात्रा होगी। आलस्य का परित्याग करना आपके लिए अच्छा रहेगा और मनोबल अपना ऊंचा रखिए। प्रगति का मार्ग प्रशस्त होगा। पराक्रम से धन लाभ मिलेगा। लाभ की स्थितियां बहुत अच्छी रहेंगी। किसी महिला मित्र के सहयोग से आगे बढ़ेंगे। आज आपको किसी प्रतियोगी परीक्षा में बड़ी सफलता मिल सकती है। आवेग में आके कोई भी कार्य न करें। सावधानी क्या बरतनी है? वाद विवाद से बचें। उपाय क्या क्या करना है? लाल चंदन भगवान भास्कर को अर्पित करिए, आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक है पांच, शुभ रंग है पिंक, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। हम बात करते हैं कन्या राशि की। जो कन्या राशि के जातक हैं, आज आपको ध्यान रखना है कि सलाह और मशविरा से आज आपको लाभ मिलेगा। आप बड़े कीमती सलाह देंगे और कीमती सलाह से धन की स्थिति अच्छी होगी, आपका करियर बनेगा, मान सम्मान मिलेगा, देश विदेश की यात्रा होगी, यात्रा मंगलकारी होगी। शेयर ट्रेडिंग में अगर पूंजी निवेश करते हैं तो आपके लिए लाभप्रद रहेगा। और कोई भी महत्वपूर्ण कार्य करना है तो बड़ों की राय लेके ही करें, जोखिम न उठावें, आपके विरोधी रोग और शत्रु परास्त होंगे। आज आपको शुभ और मंगलकारी समाचार मिलेगा। पारिवारिक की स्थिति अच्छी होगी, दाम्पत्य जीवन अच्छा होगा, पत्नी के स्वास्थ्य को लेकर के चिंता समाप्त होगी। अगर कोई घर में बुजुर्ग व्यक्ति है तो उसके स्वास्थ्य में सुधार होगा। सावधानी क्या बरतनी है? रिश्तों में कटुतापूर्ण व्यवहार से बचें। उपाय क्या क्या करना है? उपाय करना है कि गौशाला में जाके गाय को अपनी वजन के बराबर हरा चारा जरूर खिलावें, आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक है तीन, शुभ रंग है हरा, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। हम बात करते हैं तुला राशि की। जो तुला राशि के जातक हैं, आज आपका मान सम्मान बढ़ेगा, व्यापार से लाभ मिलेगा और चतुर्थिक व्यापार में वृद्धि होगी। समय उत्तम चल रहा है, लाभ के अवसर प्राप्त होंगे, रोग और शत्रु परास्त होंगे। व्यय करने से बचें क्योंकि आय से अधिक खर्च हो सकता है। अध्यात्म में आपकी रुचि बढ़ेगी, लेखन कार्य से धन मिलेगा, साहित्य सृजन कर सकते हैं, प्रॉपर्टी इत्यादि को लेकर के विवाद समाप्त होगा। यदि कोर्ट कचहरी में कोई मुकदमे चल रहे चल रहे होंगे तो उसमें आपको विजयश्री मिलेगी। आपको सावधानी क्या बरतनी है? व्यय पर नियंत्रण करें, खर्च को थोड़ा सा सोच समझ के करें। उपाय क्या करना है? अपनी बहन को सफेद रंग का वस्त्र या सिल्वर कलर का वस्त्र गिफ्ट करें। शुभ अंक है दो, शुभ रंग है सफेद, लक मीटर है सात। हरे कृष्ण। अब आइए हम बात करते हैं वृश्चिक राशि की। जो वृश्चिक राशि के जातक हैं, आज आपको पराक्रम से बहुत बड़ा लाभ मिलेगा। रियल एस्टेट प्रॉपर्टी से धन लाभ मिलेगा, आपकी प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होगी, व्यापार से लाभ होगा, लाभकारी स्थिति रहेगी और विद्यार्थियों के लिए कालखंड काफी अच्छा है। धन की स्थिति आपकी अच्छी होगी, कोई नया व्यापार करते हैं तो आपके लिए लाभप्रद होगा। माता पिता का सुख मिलेगा, पत्नी को सरकारी नौकरी, उच्च पद प्राप्ति का योग बन रहा है। परिवार में कुछ महत्वपूर्ण कार्य कर सकते हैं, इसका प्रबल योग बन रहा है और आज आपको किसी उच्च पद पर बुलावा आ सकता है। सावधानी क्या बरतनी है? साझेदारी में कोई भी नया कार्य न करें। उपाय क्या करना है? हनुमान जी की आराधना करें और हनुमान कवच का पाठ करना आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक है आठ, शुभ रंग है केसरिया, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं धनु राशि की। जो धनु राशि के जातक हैं, अगर आप कोई भी पूंजी व्यापार में निवेश करते हैं तो वो आपके लिए लाभप्रद रहेगा और जितना जोखिम लेंगे उतना ही आपके लिए लाभ देने वाला होगा। नौकरी इत्यादि में पदोन्नति की संभावना बन रही है। आज आपके जो विरोधी हैं परास्त होंगे।
आपके कार्यों में मित्रों की मदद से आगे बढ़ने का अवसर मिलेगा। शुभ और मांगलिक कार्य होने से घर में प्रसन्नता रहेगी और छोटी-छोटी बात को लेकर परेशान हो सकते हैं, तो छोटी-छोटी बात को लेकर के इग्नोर किया करें, उसको लेकर परेशान न हो। आप टास्क टारगेट ओरिएंटेड होकर कार्य करिए, आपको सफलता मिलेगी। घर में शुभ और मांगलिक कार्य हो सकता है और आज अपने लोगों की आप मदद करेंगे। सावधानी क्या बरतनी है? सावधानी ये बरतनी कि मध्यम मार्ग अपनाना आपके लिए अच्छा रहेगा। उपाय क्या करना है? आज आप क्या करें कि गुरु माता को वस्त्र आदर सही जाकर के उनको गिफ्ट करें, आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक है चार, शुभ रंग है हल्दी कलर, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं मकर राशि की। जो मकर राशि के जातक हैं, आज आपकी देश विदेश की यात्रा होने का योग बन रहा है। मान सम्मान में बढ़ोतरी होगी, रोग और शत्रु परास्त होंगे, पिता का सुख मिलेगा, सुख और शुभ और मांगलिक कार्य होने की संभावना बन रही है। व्यवसाय में बढ़ोतरी होगी, नए तरह के कार्य करने का अवसर मिलेगा। परिस्थितियां आपके लिए काफी अनुकूलता लिए हुए हैं। सरकारी नौकरी, उच्च पद प्राप्ति का भी योग आपको बन रहा है। सावधानी क्या बरतनी है? वाणी पर संयम और नियंत्रण रखने की जरूरत है। उपाय आपको क्या करना है? ओम हंग हनुमते रुद्रात्मकाय हुंग फट, इस मंत्र का जप करना आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक है छह, शुभ रंग है ब्राउन, लक मीटर है सात। हरे कृष्ण। अब आइए हम बात करते हैं कुंभ राशि की। जो कुंभ राशि के जातक हैं, आज आपकी आर्थिक स्थिति उत्तरोत्तर अच्छी होगी, सुदृढ़ होगी। आज आपका मनोबल काफी हाई रहेगा। विद्यार्थियों के लिए समय बहुत अच्छा है, शिक्षा के लिए, करियर के लिए उनके लिए काफ़ी अच्छा है। माता पिता का सुख मिलेगा, रियल एस्टेट प्रॉपर्टी से लाभ मिलेगा, आपकी प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होगी, नए तरह के कार्य करने के अवसर मिलेंगे और पत्नी को नौकरी मिल सकती है, उसके लिए समय अच्छा चल रहा है। सावधानी क्या बरतनी है आपको? सावधानी बरतनी है कि रोग और शत्रु को हल्के में न लें, उससे सावधानी जरूर बरतें। उपाय क्या करना है? काली गाय को क्या करें कि आप हरा चारा खिलावें और काली वस्तु का दान करना आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा और चिड़ियों को, पक्षियों को दाना पानी खिलाना अच्छा रहेगा। शुभ अंक के साथ शुभ रंग है कत्थई, लक मीटर सात। हरे कृष्ण। बात करते हैं अंतिम राशि मीन की। जो मीन राशि के जातक हैं, आज आपका रुका हुआ कार्य संपन्न होगा, माता पिता का सुख मिलेगा, रोग और शत्रु परास्त होंगे, भूमि भवन वाहन खरीदने का अवसर मिलेगा। बहुत दिनों से जिस कार्य के लिए लगे हुए हैं उस कार्य में आपको बड़ी सफलता मिलेगी। धन की स्थिति अच्छी होगी, रुका हुआ धन प्राप्त होगा। अगर आप कोई पूंजी निवेश करते हैं तो आपके लिए लाभकारी सिद्ध होगा। भाग दौड़ बनी रहेगी, यात्रा से धन लाभ होगा।
माता पिता का सुख मिलेगा और थोड़ा विघ्न बाधाओं के साथ कार्यों में सफलता मिलने का योग बन रहा है। आज आपको सावधानी क्या बरतनी है, बड़ों का सम्मान करें। उपाय क्या करना आपको, पीली वस्तु का दान करें और भगवान विष्णु जी की आराधना करना आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक है छह, शुभ रंग है आपका पीला और लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। अब आइए हम बात करते हैं आज जिन जातकों का जन्मदिन है उनके बारे में। आज जिन दर्शकों का जन्मदिन है उनके जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई, ढेरों शुभकामनाएं। आपका जन्मदिन शुभ हो, मंगलमय हो, आपका चतुर्थिक विकास हो, आप खूब प्रगति करिए। हमारी ढेर सारी शुभकामनाएं आप पर भगवान भोलेनाथ की कृपा बरसे। Happy birthday. आज 9 तारीख है। जिन दर्शकों का जन्म 9, 18, 27 तिथि को होता है उनका मूलांक होता है 9। 9 नंबर बड़ा परफेक्ट नंबर होता है। इस तरह के लोग बड़े मेहनती होते हैं, बड़े एक्स्ट्राऑर्डिनरी होते हैं, अपने दम पर काफ़ी आगे बढ़ते हैं, रिस्क लेने में माहिर होते हैं और जितना जोखिम उठाते हैं उतना ही उनको लाभ होता है। माता पिता के परम भक्त होते हैं। देखा जाता है वर्ष आपके लिए काफ़ी अनुकूलता लिए हुए हैं। आर्थिक स्थिति सशक्त होगी, माता पिता का सुख मिलेगा, पत्नी का सहयोग मिलेगा, दाम्पत्य जीवन में सुधार आएगा, पत्नी को सरकारी नौकरी उच्च पद प्राप्ति का योग बन रहा है। यदि आप सेना में, प्रशासन में या राजनीति में है तो आज आपको कोई बड़ी जिम्मेदारी मिल सकती है। उसके लिए आज का दिन आपके लिए बेहतरीन है। धन की स्थिति अच्छी होगी। किसी मेंटर व्यक्ति के, कोई मेंटर होगा आपका जिसके दिशा निर्देश में आप काफी आगे बढ़ेंगे। दूसरी बात का ध्यान रखना है कि छोटी-छोटी बात को लेकर इरिटेट ना हो, अपना कार्य करें और जो भी कार्य करें टारगेट बना के करें, आपके लिए बड़ी सफलता मिलेगी। इस बात का आपको ध्यान रखना है। जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, ये प्रथम छह महीने आपके लिए काफ़ी चुनौती भरा होगा, लेकिन चुनौतियों को स्वीकार करते आप आगे बढ़ेंगे, उत्तरोत्तर विकास करेंगे और आज आपको एक नई दिशा मिलेगी। पुनः जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर आपके लिए उतार चढ़ाव कर आपके लिए काफ़ी संघर्ष करना पड़ सकता है, चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है, लेकिन अल्टीमेटली आप सफल रहेंगे। तो आपका यह कालखंड काफ़ी अच्छा जाएगा। सावधानी आपको क्या बरतनी है, खान पान पर नियंत्रण रखना है, गुस्सा नहीं करना है, बच्चों की टेरिटरी में बेवजह दखल अंदाजी नहीं करना है। उपाय क्या करना है, उपाय करें कि आप संकट मोचन हनुमान जी की आराधना करें, भगवान विष्णु जी की आराधना करें और क्या करें कि बंदरों को आज से पूरे 21 दिन लगातार 21 मंगलवार आप क्या करें उनको केला खिलावें या भुना हुआ चना और गुड़ खिलावें, आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। अब आइए हम बात करते हैं गुरु के नुस्खे की। गुरु के नुस्खे में आज हम आपसे बात करेंगे कि आज है दिन मंगलवार।
मंगल दिन देखिए तो काफ़ी अच्छा मानते हैं और जो ग्रहों के सेनापति हैं मंगल, उन्हीं के नाम पर आज के दिन का नाम मंगल पड़ा। मंगल ग्रह देखा जाए तो ये काफ़ी अपरिमित ऊर्जा का स्वामी होता है। जिस व्यक्ति का मंगल अच्छा होता है वो व्यक्ति काफ़ी आगे बढ़ता है, बहुत परिश्रमी होता है, रिस्क लेने की क्षमता उसमें होती है और अपने मेहनत से काफ़ी आगे बढ़ता है। जिस भी फील्ड में होता है महान उन्नत करता है। दूसरी बात का ये ध्यान रखना आपको कि अगर लगता है कि मंगल के वजह से आप प्रॉब्लम में हैं, हेल्थ ठीक नहीं है, शादी विवाह होने में दिक्कत आ रही है, तो आप चिंतित ना हो। आप मंगलवार के दिन हनुमान जी की आराधना करें और ग्यारह लड्डू उनको चढ़ावें और तुलसी दल का भोग जरूर लगावें। आप देखेंगे आपका कार्य संपन्न होगा। अगर आपको कोई नए प्रकार की परेशानी आ रही है, व्यावसायिक परेशानी आ रही है, तो आप हनुमान जी को की आराधना करें, उनको चोला चढ़ाइए, आप देखेंगे आपका कार्य संपन्न होगा। अगर कोई बच्चा पढ़ नहीं रहा है तो पढ़ाई के लिए क्या करें कि हनुमान जी का उनको दर्शन कराइए और वो बच्चे के हाथ से टच करके आप क्या करें कि गेहूं या चना दान करा दें। किसी व्यक्ति की शादी में दिक्कत हो रही है, अगर एक चार सात आठ बारह में लग्न से या चंद्रमा से, मंगल लग्न में है चंद्रमा से एक चार सात आठ बारह में, तो कुंडली मंगली हो जाती है। तो अगर शादी नहीं होती तो क्या करें कि मंगल का जरूर उपाय करें, हनुमान जी की आराधना करें, आप देखेंगे शादी निष्कंटक हो जाएगी, कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो ये छोटे-छोटे उपाय हैं, अगर करते हैं तो आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। भाग्य गुरु कार्यक्रम में बस आज इतना ही। फिर हम आपसे कल इसी समय इसी वक्त मिलेंगे। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। आप देखते रहे न्यूज़ स्टेट उत्तर प्रदेश उत्तराखंड। नमस्कार।